हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to AffairsCloud learn to lead. मैं हूं आपका दोस्त आशु और आज हम डिस्कस करेंगे 5 जून 2021 के करंट अफेयर जो कि आपके पेंडिंग पड़े हुए थे। तो यार दो बेस्ट इमेजेस आप यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन आज हम बहुत इंपॉर्टेंट current affairs को डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, जिसके बाद आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। इसका प्राइस दोस्तों बहुत ही कम है, एक बार चेक करें, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम इसको प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन प्राइस के साथ साथ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है current affairs जो हम आपको प्रोवाइड करेंगे, उसमें से 90 से 95 current affairs आपको आपके एग्जाम के अंदर मिल जाएंगे जो भी हम आपको करवाएंगे। तो ये AffairsCloud की जेन्युइनिटी है, यही AffairsCloud का हार्डवर्क है। लेकिन आपको किस तरह से करंट अफेयर प्रोवाइड किए जाएंगे, आपको मिलेंगे daily current affairs. डेली में तीन तरह के current affairs होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में करंट अफेयर मिलेंगे और एक क्विज होगा जो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली बेसिस पे अटेम्प्ट करोगे। वीकली current affairs होंगे सेम, हर हफ्ते आपको detail current affairs, question and answer format में करंट अफेयर और एक क्विज जो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। नेक्स्ट मंथली, मंथली में आपको चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी। Study PDF, detail current affair होगा इसमें, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में पूरे महीने के current affair, best hundred current affairs मिलेंगे क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, पॉकेट PDF मिलेगी जिसमें आप टू लाइन थ्री लाइन में current affairs को आराम से पढ़ सकते हो। नेक्स्ट होगा आ, हमारा टॉपिक वाइज PDF, मतलब आपको 20 अलग अलग तरह के हम ऐसे टॉपिक देंगे जो सारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब पर्टिकुलर किसी भी टॉपिक के जितने भी current affairs होंगे वो आप एक ही PDF से जो है वो पढ़ सकते हो। बहुत ही काम की चीज़ है ये। बैंकिंग अवेयरनेस, मतलब बाय डिफॉल्ट जो बच्चे बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हम स्पेशली तीन चीजें लेके आते हैं। एक डिटेल करंट अफेयर और क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में current affair only banking and economy के, एक क्विज सेक्शन जो हर महीने आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। और अगर आप पूरे साल का जितना भी करंट अफेयर अभी तक जा चुका है वो सिर्फ एक ही PDF से रिवाइज करना चाहते हो तो आप एग्जाम PDF को उठा के वो सारा करंट अफेयर रिवाइज कर सकते हो। बजट और इकोनॉमिक सर्वे के लिए स्पेशल करंट अफेयर में चले जाएं, वहां पे आपको डिटेल बजट और इकोनॉमिक सर्वे तो मिलेगा मिलेगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी मिलेंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से आपसे पूछे जा सकते हैं। और अगर आप अपने स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो हम स्टेट करंट अफेयर भी प्रोवाइड कर रहे हैं और हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी को हम क्या कर रहे हैं इसमें कवर कर रहे हैं, तो मतलब आपकी स्टेट प्रेपरेशन भी अच्छी हो जाएगी। तो गाइज इसके लिए कोई अलग अलग सब्सक्रिप्शन नहीं है, ये सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मिलेगा। सिर्फ एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन करें और साथ ही साथ क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आप एक साल की या दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं और इसका प्राइस दोस्तों बहुत ही कम है, एक बार चेक जरूर करें मेरे कहने पे और आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे। इसके ऊपर टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप इस कोड को यूज करेंगे A S H one zero. और गाइस इस ईमेल पे हमें संपर्क कर सकते हैं, इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर कोई भी आपकी क्वेरी है। तो स्टार्ट करते हैं 5 जून 2021 का करंट अफेयर। लेकिन वीडियो को लाइक करना है यार, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें जिसमें आपको अलग अलग तरह की इंफॉर्मेशन वहां पे मिलेगी, वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ हम आज के सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं।
पहला क्वेश्चन है, who won International Booker Prize 2021? One of the most most important question, और आपको ये एसबीआई के अंदर मिल जाएगा। 100% चांसेस है कि एसबीआई के अंदर ये क्वेश्चन आएगा। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 दोस्तों मिला है डेविड डायप को। तो याद रखना है डेविड डायप को, यहाँ पे आप फोटो देख सकते हो डेविड डायप का। और इन्होंने बुक जो लिखी है वो वर्ल्ड वॉर वन के ऊपर लिखी हुई है, जो इनके आप कह सकते हो कि इनके ग्रेट ग्रैंडफादर हैं, उनके मतलब एक्सपीरियंसेस वर्ल्ड वॉर वन में वो उनके बारे में लिखा हुआ है। और एक बात और याद रखनी है, ये पहले फ्रेंच ऑथर हैं जिनको ये अवार्ड मिला है, इस बात को भी आपने याद रखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंटली चीजें आपको बता रहा हूं और ये सारी याद रखोगे। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो एग्जामिनर आपको पूछ सकता है कि उनकी नॉवल का नाम बताएं। नॉवल का नाम है at night all blood is black, at night all blood is black. और दोस्तों ये बुक जो है वो पहले लिखी जा चुकी है कौन सी लैंग्वेज में, फ्रेंच लैंग्वेज में, और इस बुक का नाम है फ्रेयर दी एम। तो याद रखना है फ्रेयर डी एम, ये फ्रेंच नाम था, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और इसको एक्चुअली ट्रांसलेट किसने किया है, इसको ट्रांसलेट किया है एना मॉस्कोवाकिस। तो ये भी आपने याद रखना है। तो चार चीजें याद करने वाली होगी, किसको अवार्ड मिला है, कौन सी नॉवल के लिए मिला है, इस बुक को या नॉवल को किसने ट्रांसलेट किया है और इसका ओरिजिनल नाम फ्रेंच में क्या था, इसको पब्लिश किसने किया है, पश्किन प्रेस ने इसको पब्लिश किया है। और दोस्तों इंटरनेशनल बुकर प्राइज को पहले मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज भी कहा जाता था, जो 2005 से लगातार दिया जा रहा है। और पहला बंदा जिसको ये अवार्ड मिला था वो थे इस्माइल कादरे और कैदर, और ये अल्बेनिया से बिलोंग करते हैं। और दोस्तों एक बात और याद रखनी है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा राशि दी जाती है, पचास हजार पाउंड जो है वो इसमें दिए जाते हैं, फिफ्टी थाउजेंड पाउंड जो जीतता है। और जो छह शॉर्टलिस्टेड ऑथर्स होते हैं उनको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पाउंड्स भी दिए जाते हैं। तो मतलब जो शॉर्टलिस्टेड होते हैं उनको भी यह प्राइस जो है वो दिया जाता है, लेकिन उनको मात्र पच्चीस सौ या ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पाउंड दिए जाते हैं। तो याद रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, लेकिन इसमें बाकी ऑप्शंस भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि आप इसमें पहला ऑप्शन देख रहे हो मैरिके ल्यूकस रेजिनवेल्ड। तो दोस्तों आ, मतलब इनको ये अवार्ड मिला था इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020 का। याद रखना है इन्होंने अपनी पहली बुक लिखी थी जिसका नाम था the discomfort of evening, the discomfort of evening. तो ये आपने याद रखना है। डगलस स्टुअर्ट, मैं बता चुका हूं आपको इनके बारे में बहुत कुछ कि 2020 में बुकर प्राइज फॉर फिक्शन मिला था। ये दोस्तों इंटरनेशनल बुकर प्राइज है, ये Booker Prize for fiction novel है जो उन्होंने अपनी आ, मतलब सोच से लिखी है, जिसका नाम था शगी बेन। नेक्स्ट है मैगी ओफेरल, इनका नाम भी याद रखना है, इनको recently National Book Critics Circle Prize मिला था। तो चाहे ओनली सर्कल प्राइज याद कर लें ताकि आपका ऑप्शन जो है वो आपके सामने आ जाए। तो तीनों के तीनों याद रखने, इसी के साथ हम अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। Who became the chairman of World Health Organization Executive Board? तो फिर से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आ गया, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का है और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का नाम है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो बताएंगे दोस्तों किसको चेयरमैन बनाया गया World Health Organization Executive Board का? तो आंसर बहुत ही सिंपल है, आंसर क्या है इसका, doctor Patrick Amoth. Doctor Patrick Amoth. इससे पहले हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर थे डॉक्टर हर्षवर्धन जी, वो थे दोस्तों इसके बोर्ड के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, लेकिन अब जो है वो कौन बना देंगे? पैट्रिक अमोत। और टाइम पीरियड कितना होगा? एक साल का। ये कौन सी कंट्री से दोस्तों बिलोंग करते हैं? ये कीनिया से बिलोंग करते हैं और ये डायरेक्टर जनरल फॉर हेल्थ है ministry of health of Kenya के अंदर। और इससे पहले डॉक्टर हर्षवर्धन थे, लेकिन डॉक्टर हर्षवर्धन चेयरमैन थे, मेंबर तो वो रहेंगे ही रहेंगे। कब तक रहेंगे? 2023 तक। तो डॉक्टर हर्षवर्धन मेंबर जरूर हैं, लेकिन चेयरमैन जो है वो एक साल के लिए होता है। ये बाय रोटेशन होता है, हर एक साल बाद जो है वो चेंज हो जाते हैं। और डॉक्टर टेड्रोस आपको पता ही है यार, पूरी ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर टेड्रोस अधानोम। और डॉक्टर हर्षवर्धन बता चुका हूं। डॉक्टर चिंतन वैष्णव बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट थी 2021 के अंदर, याद रखना है। ये दोस्तों मिशन डायरेक्टर लगाए गए हैं किसके? अटल इनोवेशन मिशन के, ये याद रखना है आपने, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज। और ये कीनिया से बिलोंग करते हैं डॉक्टर पैट्रिक मोत, आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो, of Kenya appointed as the chair और the president of W H O executive board. और कीनिया की कैपिटल जो है वो नैरोबी है और करेंसी जो है वो शिलिंग है। और प्रेसिडेंट आपने याद नहीं रखना, ना ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये दो तीन चीजें आपने याद रखनी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आएंगे, who took over as the director general of Assam Rifle. तो असम राइफल के डायरेक्टर जनरल जो है वो किसको बना दिया गया है? तो आंसर दोस्तों क्या होगा? आंसर होगा प्रदीप चंद्र नायर, या आप कह सकते हो लेफ्टिनेंट जनरल या लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्र नायर जो है ट्वेंटी फर्स्ट डायरेक्टर जनरल बना दिए गए हैं किसके? असम राइफल्स के, जो कि इंडिया की ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है। और इसका हेडक्वार्टर आपको कहां पे मिलेगा? मेघालय के अंदर आपको मिल जाएगा, शिलोंग के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। इसको सेंटिनल्स ऑफ नॉर्थ ईस्ट भी कहा जाता है, याद रखोगे क्या कहा जाता है? सेंटिनल्स ऑफ नॉर्थ ईस्ट भी इसको कहा जाता है। तो आप यहां पे इनका फोटो देख सकते हो, general Pradeep Chandran Nair takes over as the director general of Assam Rifles. ये दोस्तों सिख रेजिमेंट के अंदर भी रह चुके हैं, ये इंस्पेक्टर जनरल और कंपनी कमांडर भी रह चुके हैं असम राइफल्स के अंदर। इवन ये आर्मी हेडक्वार्टर में कर्नल, मेजर जनरल और लेफ्टिनेंट जनरल की पोस्ट पे भी तैनात रह चुके हैं। तो ये भी आपने जो है वो साथ ही याद रखना है। और दोस्तों एक बात और यहाँ पे कि जो बाकी अपॉइंटमेंट्स है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। लाइक इसमें आप सबसे पहला नाम देख रहे हो जयदीप भटनागर का। तो ये अपॉइंटमेंट मैं इसलिए बार बार आपको करवाता हूं ताकि आप सारी की सारी अपॉइंटमेंट्स आप याद रख लो। और ये रिसेंटली अपॉइंट किए गए प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल किस ऑर्गेनाइजेशन के? पीआईबी के, press information bureau. Next Kuldeep Singh, Kuldeep Singh दोस्तों डायरेक्टर जनरल सीआरपीएफ के। और ये क्वेश्चन हमने कुछ ही दिन पहले कवर किया है कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के जो डायरेक्टर जनरल हैं उनको एडिशनल चार्ज भी दिया गया है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का, तो ये भी याद रखना है। सुबोध कुमार जायसवाल मेरे ख्याल से हर बच्चे को पता होगा जो तैयारी कर रहा है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन मतलब सीबीआई के डायरेक्टर लगाए गए हैं, कितने साल के लिए? दो साल के लिए। इनकी अपॉइंटमेंट भी रिसेंटली की गई है। तो सारी की सारी दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, Jaideep Bhatnagar director general press information bureau के, Kuldeep Singh director general CRPF और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का एडिशनल चार्ज दिया गया है, प्रदीप चंद्रन नायर असम राइफल के डायरेक्टर जनरल, सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के डायरेक्टर जनरल। तो सारी की सारी अपॉइंटमेंट्स याद रखनी है। इसी के साथ हम अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ सकते हैं और अगला हमारे पास क्वेश्चन है बेसिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो हम खत्म कर चुके हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर आ चुके हैं। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आगे बढ़ाने से पहले लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और गाइस हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। तो पहला क्वेश्चन है, what is the name of mission to Venus? कहां को जा रहा है ये मिशन? वीनस को, which recently announced by NASA. NASA की तरफ से मिशन वीनस जो है वो अनाउंस किया गया है। तो आपने बताना है कि ये मिशन का नाम क्या है। तो इस मिशन का दोस्तों नाम है द विंचाई प्लस और the Vinci plus and the Veritas. तो दोनों मिशन जो हैं वो किसके हैं? वीनस के हैं। याद रखना है क्योंकि आदित्य एल वन तो आपको पता है सोलर मिशन है या सन मिशन है, इंडिया का है, लेकिन ये इसरो का है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। तो आंसर क्या होगा? बोथ ए एंड सी होगा, डी आंसर सही होगा। तो आप देख सकते हो the Vinci plus and the Veritas दोनों कहां पे जाएंगे? वीनस पे। और दोनों ही जो हैं वो 2028 से लेकर 2030 के बीच में भेजे जाएंगे। मतलब अभी से प्लानिंग है नासा की यार, आज से मतलब आप कह सकते हो सात आठ साल बाद ये मिशन जाने हैं, तो उसकी प्लानिंग आज से ही की जा रही है। और द विंची प्लस का मतलब है deep atmosphere Venus investigation of noble gases, chemistry and imaging. तो इससे पता लग रहा है ये वीनस के एटमॉस्फेयर के बारे में जानने के लिए भेजा जाएगा। Next Veritas, Venus emissivity, radio science, InSAR, topography and spectroscopy. तो ये भी मिशन दोस्तों उसी काम के लिए भेजा जा रहा है। मतलब दोनों मिशंस का जो मेन टारगेट है वो दोस्तों यही है कि हम वीनस में पता कर सकें कि किस तरह के इन्वायरमेंट के अंदर जो है वो चीजें हो सकती हैं और कौन सा एटमॉस्फेयर उसका किस तरह से बना हुआ है, कंपोजिशन क्या है पूरे एटमॉस्फेयर की और किस तरह से वीनस बना है, इवॉल्व कैसे हुआ है वो, और प्लैनेट के अंदर जो है वो कोई वाटर बॉडी है भी या नहीं, कोई ओशन है भी या नहीं, उस चीज़ों को चेक करने के लिए ये मिशंस भेजे जा रहे हैं। तो दोनों मिशन याद रखने हैं। दोनों मिशन का सिर्फ एक ही एम है कि एटमॉस्फेयर और जियोलॉजिकल फीचर वीनस के हम चेक कर सकें, जो कि अर्थ का एक सिस्टर प्लैनेट के नाम से भी जाना जाता है। वीनस आपको पता है अर्थ का सिस्टर प्लैनेट है और अर्थ का क्लोजेस्ट प्लैनेट है और सेकंड क्लोजेस्ट प्लैनेट है सन का। और वीनस जो है उसका सिमिलर स्ट्रक्चर है दोस्तों अर्थ जैसा, लेकिन उससे छोटा है और उससे गर्म भी है। तो ये मतलब हमने जानना है कि एक्चुअल में उसका कंपोजिशन क्या है, तो इसी के लिए इसको भेजा जा रहा है। और बता चुका हूं सारी चीजें। न्यूजीलैंड ने जो है वो नासा के साथ एग्रीमेंट किया है। बहुत सी कंट्रीज नासा के साथ एग्रीमेंट कर चुकी हैं, like United States, Australia, Britain, Canada, क्योंकि नासा का एक मिशन है दोस्तों आर्टेमिस मिशन, तो याद कर सकते हो आर्टेमिस एग्रीमेंट भी कहा जाता है इसको। ये यूनाइटेड स्टेट्स स्पेस एजेंसी जो है वो प्लान कर रही है कि ह्यूमंस को दोबारा पे मून पे भेजा जाए 2024 तक, बाय 2024, और मार्स में भी जो है वो ह्यूमन मिशन किया जा सके। तो मतलब उसके लिए आर्टेमिस मिशन, और तेरह कंट्रीज जो हैं वो साइन कर चुकी हैं नासा के साथ इस तरह के पैक्ट। और नासा के बारे में दोस्तों आपको पता ही है, कि नासा के जो रिसेंटली एडमिनिस्ट्रेटर बनाए गए हैं वो बिल नेल्सन बनाए गए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। फोर्टीन्थ एडमिनिस्ट्रेटर हैं ये बिल नेल्सन नासा के, और इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी, और नासा को बनाया गया था दोस्तों 1958 में, 1958 में। तो सारी चीजें कवर कर चुके हैं, ऑप्शंस कवर कर चुके हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Former president and prime minister of which country Padma Vibhushan Anerood Jugnauth passed away. तो देखो यार, मतलब क्या क्या चीजें हैं, प्रेसिडेंट भी हैं वो उस कंट्री के, प्राइम मिनिस्टर भी हैं, इवन इंडिया की तरफ से उनको अवार्ड भी मिला हुआ है पद्म विभूषण, जो कि इंडिया का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भी है, और नाम है उनका अनिरुद्ध जगन्नाथ। और आंसर दोस्तों क्या होगा, मॉरिशियस होगा। तो सी आंसर होगा। आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो अनिरुद्ध जगन्नाथ जी का, मॉरिशियस के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, प्रेसिडेंट रह चुके हैं, और पद्म विभूषण भी इनको मिल चुका है। कौन से ईयर में मिल चुका है, 2020 में इनको पद्म विभूषण मिल चुका है। तो नाम याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अनिरुद्ध जगन्नाथ। और दोस्तों इनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये अवार्ड दिया गया। इनको father of Mauritian economic miracle भी कहा जाता है नाइनटीन एटीज़ में, जिसके बाद इकोनॉमिक रिकवरी हुई थी मॉरिशियस की। और लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर भी हैं दोस्तों मॉरिशियस के, जिन्होंने 18 साल आ, से ज़्यादा जो है वो एज ए प्राइम मिनिस्टर का रोल निभाया है, जिसमें लगातार 1982 से लेकर 1995 तक रहे हैं। बाद में ये 2000 में दोबारा से अपॉइंट किए गए थे। ये प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं 2003 से लेकर 12 तक, मतलब 11 साल ये प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं मॉरिशियस के। इवन इनको प्रवासी भारतीय सम्मान अवार्ड भी दिया जा चुका है, वो भी इंडिया की तरफ से ही दिया गया है। और इंडिया और मॉरिशियस के रिलेशनशिप को अच्छा करने के लिए, फॉरेन रिलेशंस को अच्छा करने के लिए अवार्ड इनको दिया गया। तो क्या याद रखना है, अनिरुद्ध जगन्नाथ नाम, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट मॉरिशियस के रह चुके हैं, और कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं ये भी आपको यहीं से क्लियर हो चुका है। एक बार फोटो दोबारा से दिखा देता हूं ताकि आपको याद रहे। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which bank has launched an exclusive non resident saving account scheme for the seafarer agreement और द सेगमेंट. मतलब वो लोग जो समुद्र में काम करते हैं, समुद्र में रहते हैं, मैरिनर्स कह सकते हो, सी फेरर्स कह सकते हो, उनके लिए फेडरल बैंक ने दोस्तों जो है वो स्कीम स्टार्ट की है ताकि वो अपना पैसा जो है वो आराम से जो है वो बेच सकें। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, Federal Bank launched non resident saving account for seafarers. और ये मरीनर्स के लिए जो समुद्री जगह पे काम करते हैं, और दो तरह के अकाउंट होंगे, non resident external saving account and non resident ordinary saving account, दो तरह के होंगे। इसमें उनको जो है वो best to best exchange rate दिया जाएगा अगर वो पैसे को बेचते हैं, और डेबिट कार्ड दिया जाएगा, डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्च दिया जाएगा क्योंकि उनकी ट्रैवलिंग ज़्यादा हो सकती है। उनको जीरो बैलेंस एनआरओ अकाउंट दिया जाएगा जिसमें कोई मिनिमम बैलेंस रखने की सुविधा नहीं होगी, और साथ ही साथ जो है वो फाइनेंशियल प्लानिंग और कस्टमाइज वेल्थ मैनेजमेंट प्रोडक्ट्स भी जो है वो दिए जाएंगे। बताया जाएगा कि किस तरह से आप चीज़ों को प्लान कर सकते हो। ये फेडरल बैंक के सिर्फ एक दो चीज़ें ही याद रखनी है इसमें कि नॉन रेजिडेंट अकाउंट जो हैं वो स्टार्ट किए गए किसके लिए, मैरिनर्स के लिए, या आप कह सकते हो नेवी के लोगों के लिए, वो हैं फेडरल बैंक। और फेडरल बैंक के बारे में दोस्तों याद रखना है, 1931 में इसको बनाया गया था और।
Travancore Federal Bank Limited India में इसको एस्टैब्लिश किया गया था केरला के अंदर, और इसका आज भी हेडक्वार्टर जो है वो केरला के अंदर है। परफेक्ट जगह है एलुवा, एलुवा केरला। और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं श्याम श्रीनिवासन, चाहे ओनली श्याम याद कर ले। और टैगलाइन है your perfect banking partner, your perfect banking partner. तो ये सारी चीजें याद रखनी है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। Which country successfully launched Fengyun 4B satellite? Fengyun 4B satellite. तो दोस्तों ये आप कह सकते हो कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है एक तरह का। तो आपने बताना है कि कौन सी कंट्री ने इसको जो है वो लॉन्च किया है। इसका एक कीवर्ड भी है एफ बाई फोर बी, इस तरह से भी आपको एग्जामिनर पूछ सकता है। और आप कह सकते हो ये एक मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट है जो अर्थ के जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के ऊपर घूमेगा और एक जगह पे जाके जो है वो स्टैंड स्टिल होगा जाके। और ये न्यू जनरेशन मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट जो चाइना अभी लॉन्च कर रहा है तो उसकी कैपेसिटी या उसकी रेजोल्यूशन मेजरमेंट जो है वो बहुत अच्छी है। तो ये दोस्तों कौन लॉन्च कर रहा है? चाइना। तो कर चुका है basically successfully launch new generation meteorological satellite Fengyun 4B। तो इसको याद रखना है आपने, सारी चीजें बता चुका हूं। और चाइना ने प्लान कर लिया कि तीन एस्ट्रोनॉट जो है वो तियानझोउ टू स्पेस स्टेशन पे भेजेंगे, क्योंकि चाइना जो है वो स्पेस स्टेशन बना रहा है जो 2022 के एंड तक चाइना कह रहा है कि वो बन जाएगा। और आपको पता है यार 2024 तक जो है वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भी रिटायर हो जाएगा। जब ये रिटायर हो जाएगा तो सिर्फ एक ही पूरे वर्ल्ड में जो है वो स्पेस स्टेशन होगा, वो किसका होगा? चाइना का होगा। क्योंकि तीन चाइनीज स्पेस स्टेशन के ऊपर काम चल रहा है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है तायान गोंग। तायान गोंग वन है, तायान गोंग टू है और एक हमारे पास तियान हे है। तियान हे का मतलब है हेवनली हार्मनी, और इसके लिए वो ग्यारह मिशन करेगा चाइना। धीरे धीरे करके चीजें इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे भेजी जाएंगी चाइना के, और वहां पे इसको बनाया जाएगा। तो तीन मिशन ऑलरेडी जा चुके हैं, ग्यारह जाने हैं टोटल। जब ये ग्यारह पूरे हो जाएंगे इसका मतलब इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का काम जो है वो पूरा हो जाएगा। तो ये आपने जो है वो याद रखना है। और चाइना ने रिसेंटली अप्रैल के अंदर जो है वो तीसरा मॉड्यूल भी भेज दिया है लार्जेस्ट स्पेस स्टेशन के लिए, जिसका नाम है तियान हे। तो याद रखना है तियान हे, T I A N H A, Tianhe. तो ये आप याद रखोगे। और दोस्तों एक बात और याद रखनी है आपने, रॉसकॉस्मोस जो कि रशिया की स्पेस एजेंसी है, उन्होंने चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के साथ टाई अप किया है कि वो एक international lunar scientific research station जो है वो बनाएंगे, जो ल्यूनर सरफेस के ऊपर बनाया जाएगा या ल्यूनर ऑर्बिट के आसपास बनाया जाएगा। तो इससे ये पता लग रहा है कि रशिया और चाइना का भी जो है वो टाई अप हो रहा है, और रशिया और इंडिया के टाई अप ऑलरेडी हैं, लेकिन इंडिया और चाइना के आपस में बनती नहीं। तो देखो यार रिश्ते किस तरफ जो है वो झुकते हैं, किस तरफ जो है वो जाते हैं। लेकिन आपने जो है वो ये चीजें याद रखनी है जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Which state approve to create a rural water company? एक यार मतलब रूरल लेवल पे एक वाटर कंपनी बना रही है वो state, for the operation and maintenance of multi village surface water supply schemes, ताकि जो उनकी वाटर से रिलेटेड स्कीम्स हैं specially for the rural level वो अच्छे तरह से इंप्लीमेंट हो सकें। और ये स्टेट कौन सी है? पंजाब है। आप यहाँ पे देख सकते हो पंजाब कैबिनेट ने ये अप्रूव किया है कि वो एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बना रहे हैं for the surface water supply schemes.
तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसके लिए 25 करोड़ रुपए जो है वो एलोकेट किए हैं, जिसमें 64% पैसा जो है वो कौन देगा, वो वर्ल्ड बैंक देगा, और बाकी जो 36% बचा है वो स्टेट अपने बजट में से देगा अगले 5 सालों तक। और दोस्तों ये स्पेशल पर्पस व्हीकल जो बनाया गया है, इससे ये क्या काम करेंगे, मतलब ये देखेंगे कि यार जो वाटर सप्लाई और सैनिटेशन डिपार्टमेंट है वो सही तरह से जो है वो काम कर रहा है, पोर्टेबल वाटर उन लोगों को मिल रहा है जहां पे पानी की कमी है, पानी की क्वालिटी नहीं है उन डिस्ट्रिक्ट्स में, तो वहां पे इसको देखा जाएगा। और ये स्पेशल पर्पस व्हीकल जो है वो under the department of water supply and sanitation ही क्या करेगा, काम करेगा, उन्हीं के कॉन्स्टिट्यूशन उन्हीं के रूल्स के थ्रू काम करेगा। और जितने भी एसेट्स होंगे जो भी क्रिएट किए जाएंगे इसके द्वारा वो भी स्पेशल पर्पस व्हीकल ही क्या करेगा, ऑन करेगा। तो मतलब आप याद रख सकते हो इन चीजों को। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। और पंजाब के बारे में खास तौर से याद रखना है, पंजाब के जो चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, कांग्रेस की सरकार है पंजाब के अंदर, और जो गवर्नर हैं वो वीपी सिंह बदनौर हैं, विजेंद्र पाल सिंह बदनौर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, what will be the global unemployment rate in 2022 according to the report of ILO। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, क्वेश्चन आपको एसबीआई में मिल सकता है। आईएलओ की रिपोर्ट है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट है, और रिपोर्ट का दोस्तों नाम है world employment and social outlook trends 2021। तो आ, हर साल जो है वो ये डाटा आता है कि कितनी अनएम्प्लॉयमेंट रेशो उस स्टे आ, उस कंट्री की रही है या पूरे वर्ल्ड लेवल पे रही है। ये पर्टिकुलर किसी कंट्री का भी बताते हैं और पूरे वर्ल्ड का बताते हैं। तो वर्ल्ड लेवल पे 2020 में, वर्ल्ड लेवल पे 2020 में जो अनएम्प्लॉयमेंट रही है वो 5.4% रही है, ये याद रखना है आपने। 2021 में जो अनएम्प्लॉयमेंट रही है वो दोस्तों 6.3% रही है, लेकिन अब प्रेडिक्टेड है कि 2022 में 5.7% अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो रहेगी। 2022 का ही हमने क्वेश्चन के अंदर पूछा है, तो आंसर क्या होना चाहिए, सी। लेकिन 2020 और 21 का भी याद रखना है, क्योंकि आपको पता है कि 20 में 5.4% अनएम्प्लॉयमेंट, लेकिन 21 में ड्यू टू कोविड नाइनटीन जो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो इंक्रीज हुआ है तो 6.3। लेकिन अब कोविड की जो रिस्ट्रिक्शंस है वो हटती जा रही हैं, तो बाय डिफॉल्ट फिर से जो है वो ये कम हो रहा है डाटा। लेकिन हम फिर भी दो हज़ार नाइन, अगर 2019 के हिसाब से या 20 के हिसाब से देखेंगे तो हम अभी भी उस लेवल पर नहीं पहुंचे हैं। तो आपने सिर्फ इस फिगर को याद कर लेना है, 5.7% रहेगा 2022 के अंदर, ये उनका एक प्रेडिक्शन है कि इतना हो सकता है। और अभी तक जो है वो 205 मिलियन अनएम्प्लॉयड पीपल जो है वो हो जाएंगे 2022 तक, जो कि कोविड से पहले, जब कोविड नहीं था उससे पहले हाईएस्ट फिगर है, क्योंकि कोविड से पहले 187 मिलियन जो है वो लोग अनएम्प्लॉयड थे पूरे वर्ल्ड के अंदर। अभी 205 मिलियन हो जाएंगे 2022 तक। तो ये बहुत बड़ा फिगर है, इसको किसी ना किसी तरह से कमोडेट करना होगा। और आईएलओ के बारे में आपको पता होना चाहिए, गाय राइडर जो हैं वो इसके हेड हैं, मतलब डायरेक्टर जनरल है, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा है दोस्तों। इसकी मेंबर कंट्रीज 187 हैं और इसकी स्थापना वर्ल्ड वार वन के बाद की गई थी, 1919 में किया गया था, बेसिकली लेबर कोड बनाने के लिए, लेबर ऑर्गेनाइजेशंस को स्टैब्लिश करने के लिए। Which company has acquired its rival MedLife, आपने सुना होगा, एक ऑनलाइन फार्मेसी है, to create India's largest online pharmacy. तो एक ऑनलाइन फार्मेसी ने दूसरी ऑनलाइन फार्मेसी कंपनी को खरीद लिया है। मतलब मेडलाइफ तो यार अपने आप में एक बड़ा नाम था, लेकिन इसको खरीद लिया है इससे भी बड़ी कंपनी ने, जिसका नाम क्या है, फार्म इजी।
तो याद रखेंगे दोस्तों, फार्म इजी ने इसको खरीद लिया है। 100% इक्विटी शेयर्स जो हैं वो मेडलाइफ के खरीद लिए हैं। इससे पहले इनके पास कुछ शेयर था, लेकिन अब पूरा का पूरा जो है वो इन्होंने खरीद लिया है। और 25 मई 2021 को ये एग्रीमेंट हुआ था, लेकिन अब ऑफिशियल कर दिया गया है। और अब जितने भी यूजर्स जो हैं वो मेडलाइफ के हैं वो ऑटोमेटिकली किसके हो जाएंगे, फार्म इजी के। तो ये इसके मर्जर के बाद ये इंडिया की लार्जेस्ट ऑनलाइन फार्मेसी बन चुकी है और अभी ये 2 मिलियन कस्टमर्स को हर महीने जो है वो एंटरटेन करेंगे। तो याद रखना है फार्म इजी। तो सिंपल क्वेश्चन सिर्फ आप इस स्लाइड से ही जो है वो याद रख सकते हो। नेक्स्ट आते हैं, what is the maximum amount of insurance under employees deposit linkage insurance scheme. तो दोस्तों मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मैं आपको कहूंगा कि ये क्वेश्चन हमने किसी न किसी तरह से पहले भी किया हुआ है। Employees deposit linked insurance scheme का मतलब है कि उसमें आ, मतलब जो फैमिलीज हैं उनको इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा जो किसी ना किसी तरह से एम्प्लॉयमेंट के अंदर आते हैं, और कितना पैसा उनको दिया जाएगा। पहले छः लाख रुपया दिया जाता था, अब लेकिन अब मैक्सिमम टू मैक्सिमम सात लाख रुपया उनको दिया जाएगा। मिनिमम टू मिनिमम ढाई लाख रुपए मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम पूछा हो तो मैक्सिमम तो इतना मिलेगा ही मिलेगा। और ये पंद्रह फरवरी 2020 से जो है वो पिछले साल से मिलेगा। मतलब अगर किसी बंदे की डेथ अब हो गई है जो कि एम्प्लॉयड था और उसके बाद जो है वो उनको अब पिछले साल का भी मतलब वो पूरा पैसा जो है वो दिया जाएगा, और ये तीन साल तक मिलेगा, अगले 2023 तक जो है वो ऐसे ही चलेगा। तो पहले ये कॉन्ट्रेक्चुअल या कैजुअल लेबर्स को नहीं मिलता था, अब वो भी कंडीशन जो है इसमें लगा दी गई कि उनको भी ये दिया जाएगा। इवन उन लोगों को भी दिया जाएगा जिन्होंने पिछले 12 महीने के अंदर अंदर जो है वो जॉब छोड़ी थी यहाँ से और कहीं और पे काम करने लगे थे, तो उनकी डेथ हो गई है, तो उनको भी ये पैसा जो है वो दिया जाएगा। तो मतलब ये भी आपने याद रखना है। तो सिंपल क्वेश्चन है, इसमें और कुछ खास नहीं है। नेक्स्ट आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। लाइक करना है वीडियो को, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, और दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। नेक्स्ट आते हैं, ministry of defence signed a contract with which company for procurement of 11 airport surveillance radars. तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की बात हो रही है दोस्तों। इन्होंने 11 एयरपोर्ट सर्वेलेंस रडार्स खरीदनी है और वो खरीदनी है किसके लिए, एक तो नेवी के लिए, एक किसके लिए खरीदनी है, इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। और ये 11 रडार्स काम क्या करेंगी, ये 11 रडार्स इंडिया की आप कह सकते हो कोस्ट लाइन को तो प्रोटेक्ट करेंगी करेंगी, साथ में जो है वो अवेयरनेस भी क्रिएट करेंगे कि किस तरह से एयर सर्वेलेंस भी जो है वो आसानी से की जा सकती है इसी रडार्स के थ्रू। और दोस्तों ये कंपनी है महिंद्रा टेलीफोनिक्स। तो याद रखना है महिंद्रा टेलीफोनिक्स ने ये टाई अप किया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ कि 11 हम जो हैं ये एयरपोर्ट सर्वेलेंस रडार्स बनाएंगे। तो airport surveillance radar by default हम कह सकते हैं कि जो एयर डोमेन है उसमें अवेयरनेस इंक्रीज होगी, उसमें जो है वो हमारी सिक्योरिटी इंप्रूव होगी, इससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी, स्किल डेवलपमेंट होगी और साथ में आत्मनिर्भर भारत तो बनेगा ही बनेगा क्योंकि ये चीज़ें जो हैं वो इंडिया के अंदर बनेंगी। तो इसलिए मेक इन इंडिया कंसेप्ट या आप कह सकते हो आत्मनिर्भर डिफेंस सेक्टर जो है वो बनने की ओर जा रहा है। तो 11 जो है वो ये बनाएंगे। तो बाय एंड मेक कैटेगरी मतलब मेक इन इंडिया के अंदर इसको लिया गया। और राजनाथ सिंह जी के बारे में आपको पता है कि उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो लखनऊ है, उत्तर प्रदेश के अंदर। Minister of state Shripad Yesso Naik ji जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है independent charge ministry of AYUSH के, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी नॉर्थ गोवा है दोस्तों। तो कॉन्स्टिट्यूएंसी भूलना नहीं है, कॉन्स्टिट्यूएंसी याद रखना है। और महिंद्रा टेलीफोनिक के बारे में कुछ याद नहीं रखना, मुंबई महाराष्ट्र के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट आते हैं, the state of finance for nature report was prepared by which organisation. तो नाम से पता लग रहा है कि ये जो है वो फाइनेंस बताता है कंट्री का कि या ग्लोबल लेवल पे कि कितना नेचर के ऊपर स्पेंड हो रहा है। तो ये रिपोर्ट दोस्तों तीनों ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर बनाई है, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, आप कह सकते हो World Economic Forum and Economics of Land Degradation Initiative. लेकिन इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो दोस्तों यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, क्योंकि यूएनईपी जो है उसने जो है वो सबसे पहले डाटा इसमें दिया था। लेकिन आंसर जो है वो ऑल ऑफ these होगा। Nature to tackle environment challenges triple investment by the 2030 United Nation report. अगर हमने 2030 के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के ऊपर काम करना है तो हमें अपनी इन्वेस्टमेंट को ट्रिपल जो है वो करना होगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट ये बता रहे हैं कि यूएसडी 133 बिलियन, 133 बिलियन यूएसडी जो है वो एनवायरनमेंट के ऊपर खर्च हुए हैं 2020 के अंदर, जो कि पूरे वर्ल्ड का 0.10% है दोस्तों, 0.10% ऑफ द ग्लोबल जीडीपी। और इसमें भी जो है वो मैक्सिमम पैसा जो है वो खर्च हुआ है वो 86% जो वो पब्लिक आप कह सकते हो फंड्स के थ्रू आया और 14% प्राइवेट पार्टीज की तरफ से दिया गया है। और 2030 तक इस खर्चे को जो है वो 3 गुना करने की ज़रूरत है, तभी जो है वो जाके बात बनेगी। और 2050 तक जो है वो 4 गुना करने की ज़रूरत है, तभी जो है वो हम किसी तरह से कुछ टारगेट्स के ऊपर जाके खड़े हो सकते हैं। मतलब ये बहुत ही ज़रूरी है। और आपको पता ही 2050 तक सारी कंट्रीज ने ऑलमोस्ट कह दिया कि हम कार्बन न्यूट्रल बनने के ऊपर जा रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, याद रखना है यूएनईपी के बारे में। इसका हेडक्वार्टर आपको नैरोबी में मिलेगा, कीनिया के अंदर मिलेगा और 1972 में इसको बनाया गया था। अयंगर एंडरसन जो है वो इसकी हेड हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जिसकी मीटिंग जो है वो इस बार सिंगापुर के अंदर होगी 2021 के अंदर, इसको 1971 में बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों क्लॉगनी है, क्लॉगनी कहाँ पे? स्विट्जरलैंड के अंदर। और इसके जो फाउंडर और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है वो है क्लॉस शशाब। तो याद रखना है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे क्लॉस शशाब, तो ये भी आप याद रखेंगे। और Economics of Land Degradation Initiative ये 2011 में स्टैब्लिश किया गया था यूनाइटेड नेशन के द्वारा। इसका मेन काम था कि डेजर्टिफिकेशन को रोकना है, उसको किसी ना किसी तरह से हमने जो है वो खत्म करना है डेजर्टिफिकेशन को। और इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? जर्मनी, एग्जैक्ट प्लेस है बोन, जर्मनी। तो ये सारी चीजें याद रखनी। इसी के साथ अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जिसमें पहला है हमारे पास GST council setup 8 member panel to examine tax exemptions on COVID 19 material. तो यार आपको पता है कि जीएसटी रेट्स जो हैं वो अलग अलग हैं, अलग अलग चीज़ों के ऊपर लग रहे हैं, लेकिन जो कहते हैं कि कोविड नाइन्टीन मटीरियल होगा उसके ऊपर जीएसटी कम होना चाहिए या एग्जेम्प्ट होना चाहिए, उसके लिए एट मेंबर्स का एक पैनल बनाया हुआ है जिसको लीड कौन करेगा, जिसको लीड करेंगे कॉनराड संगमा। तो याद रखना है कॉनराड संगमा जो है वो लीड करेंगे, जो कि चीफ मिनिस्टर है मेघालय के, वो इसके जो है वो हेड होंगे। नेक्स्ट आते हैं minister of labour and employment constitute expert group led of professor Amit और sorry Ajit Mishra to fix minimum wages. तो यहाँ पे मिनिमम वेजेस को फिक्स करने पे पूरे पैन इंडिया लेवल पे तो एक कमीशन बिठाया गया है और उस कमीशन या उस ग्रुप का नाम क्या है, अजीत मिश्रा पैनल भी उसको कहा जाता है। और इनका काम ये होगा कि एक तो मिनिमम वेजेस फिक्स करेंगे, रिकमेंड करेंगे, और एक नेशनल फ्लोर वेजेस भी कहेंगे कि इससे कम कोई भी स्टेट नहीं रख सकती। और ministry of labour and employment के बारे में याद रखना है, यूनियन मिनिस्टर संतोष कुमार गंगवार जी हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी उनकी बरेली है। Next, SEBI links pact with CSSF Luxembourg to strengthen cooperation in the securities regulation. तो यहाँ पे हमारे पास एक कंट्री जो है वो सामने आ गया, वो है लग्जमबर्ग। तो लग्जमबर्ग का हमारे पास एक कमीशन है, commission the surveillance and financier, और इनके साथ एमओयू साइन हुआ है कि हमने टेक्निकल असिस्टेंस और कॉपरेशन जो है वो दोनों कंट्रीज में प्रोवाइड करनी है। सिक्योरिटीज रेगुलेशन करेंगे दोनों कंट्रीज आपस में, और ये किसके साथ साइन हुआ है, लग्जमबर्ग के साथ। और लग्जमबर्ग के बारे में आप याद रख सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो सेबी के बारे में आपने जो है वो जरूर याद रखना है। सेबी जो है वो 1988 में स्टैब्लिश किया गया था, 1992 में जो है वो इसका एक्ट आया था, मतलब स्टैट्यूटरी बॉडी बना था, हेडक्वार्टर मुंबई है, चेयरमैन अजय त्यागी हैं। अदरवाइज कुछ मत याद करो। NABARD approves rupees 254 crore for the drinking water projects in Odisha. तो नबार्ड ने ओडिशा के लिए जो है वो पैसा रखा है कितना, 254 करोड़, ताकि ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट्स को पूरा किया जा सके। और इवन दो मेगा प्रोजेक्ट्स भी लगाए जा रहे हैं दो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में, एक तो जजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लगाया जा रहा है, एक पूरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वो लगाया जा रहा है, ताकि पानी की जो प्रॉब्लम है उसको क्या किया जा सके, सॉल्व किया जा सके। और जल जीवन मिशन के तहत जो है वो वाटर जो है वो हर रूरल पॉपुलेशन तक पहुंचाना है 2024 तक। और ओडिशा ने कहा है कि हम इसको बहुत जल्दी जो है वो पूरा कर लेंगे। और नाबार्ड के बारे में याद रखना है, 1982 में इसको बनाया गया था और चेयरमैन जी आर चिंताला जी हैं, हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र है। Next, Union Health Minister Harshvardhan ji represented India in the NAM Health Ministers virtual meeting. तो आ, नाम के अंदर जो है वो हर्षवर्धन जी ने रिप्रेजेंट किया। तो यार ये बाय डिफॉल्ट है कि अगर हेल्थ मिनिस्टर्स मीटिंग है तो हेल्थ मिनिस्टर ही उसको क्या करेंगे, लीड करेंगे। तो बाय डिफॉल्ट हर्षवर्धन जी ने रिप्रेजेंट किया इंडिया को और उसमें उन्होंने बताया कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड इंडिया जो है वो 123 पार्टनर कंट्रीज को जो है वो आ, मतलब आप कह सकते हो वैक्सीन बेच चुका है, जिसमें से 59 कंट्रीज नाम कंट्रीज भी हैं, मतलब नॉन अलाइन मूवमेंट कंट्रीज भी हैं साथ में। और नॉन अलाइन मूवमेंट का आपको पता होना चाहिए, ये 1961 में एक ग्रुप बनाया गया था। 120 डेवलपिंग वर्ल्ड कंट्रीज जो हैं वो इसकी मेंबर हैं और वो कंट्रीज हैं इसके अंदर जो फॉर्मली किसी भी मेजर पावर के साथ अलाइंड नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी एक कंट्री के साथ आप जुड़ते जा रहे हो, कोई एक ग्रुप बनता जा रहा है कंट्रीज का, तो वो खतरा है दोस्तों, क्योंकि वो वॉर जो है वो आगे बढ़ सकती है। तो इस चीज़ को आप याद रख सकते हो। और।
इसके करंट चेयरमैन जो हैं वो अजरबैजान प्रेसिडेंट हैं, अजरबैजानी प्रेसिडेंट वो कौन है? वो हैं इल्हाम अलियेव। मैं लिख देता हूं यहाँ पे इल्हाम, चाहे ओनली इल्हाम याद कर लें, नॉन अलाइन। और ये मतलब जवाहरलाल नेहरू जी के इनिशिएटिव से ये पास हुआ था। Next, government announce schemes to provide pension for dependents of the COVID nineteen victims. तो बाय डिफॉल्ट कोविड नाइन्टीन के विक्टिम्स के लिए पेंशन जो है वो आ, वैसे तो काफ़ी टाइम से चल रही है, लेकिन ये अभी एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस की तरफ से भी कहा गया है कि ये जो है वो सबको जो है वो मिलनी चाहिए जो भी कोविड नाइन्टीन के कारण किसी ना किसी तरह से प्रॉब्लम उनको आई है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगा, हाँ एक बार जस्ट इसको रीड आउट कर लेना है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों क्वेश्चन ऑफ the day. 4 June 2021 का क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन क्या था कि मैक्सिमम क्रेडिट स्कोर इंडिया के अंदर जो है वो क्या होगा? तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 900 हो सकता है दोस्तों, मैक्सिमम टू मैक्सिमम 900 हो सकता है, मिनिमम टू मिनिमम 300 जो है वो स्कोर हो सकता है। इसको सिबिल स्कोर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिबिल स्कोर भी कहा जाता है। और अगर आप इंस्टॉलमेंट अपनी टाइम पे दे रहे हो, अगर आपकी कोई भी इंस्टॉलमेंट नहीं टूट रही है, आप प्रॉपर पैसा पे कर रहे हो, तो आपका सिबिल स्कोर मतलब ये क्रेडिट स्कोर जो है वो इंक्रीज होता जाएगा। नेक्स्ट आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है कि सबसे पहली बार इंडियन लेजिस्लेटिव असेंबली में आरबीआई को बनाने के लिए बिल कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस किया गया था? पास नहीं पूछ रहे, इंट्रोड्यूस कौन से ईयर में किया गया था? तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर आंसर बताना है। वीडियो को यार लाइक कर देना है आपने, सब्सक्राइब करना है चैनल को और मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करना है। बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल सके। और ये AffairsCloud का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। और गाइस आप हमारी पीडीएफ्स को जो है वो परचेज कर सकते हो, क्योंकि ये मेरा पर्सनल प्रॉमिस है कि अगर आप PDF से करंट अफेयर को पढ़ रहे हो और डेली वीडियो को देख रहे हो तो आपका 90 से 95% सेक्शन जो है वो कवर हो जाएगा, जो भी आपके एग्जाम में आपको आएगा। तो आज ही एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर लें, 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप इस कोड को यूज़ करेंगे ash10। और लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेना, हमेशा खुश रहें, खुश रहेंगे तो एग्जाम जल्दी क्लियर होगा। और घर पे बैठे रहें, अभी भी सिचुएशन जो है वो कंट्रोल में नहीं है कोविड की, ये मत समझें कि केसेस कम हो गए हैं, लेकिन फिर भी आपने अपनी प्रिकॉशन जो है वो अपने साथ जो है वो रखनी रखनी है, उसी से आपका बचाव जो है वो हो सकता है। Thank you guys, आराम से रहें, टेक केयर, बाय बाय।